हेलो, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे, इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। और आज मैं आपसे शेयर करूँगी अपने garden के पाँच ऐसे कबाड़ और पाँच ऐसे पौधे भी होंगे उनमें लगे हुए, जो कि बहुत अच्छे से लंबे समय से बने हुए हैं और काफ़ी अच्छे से ग्रो भी कर रहे हैं और जो है काफ़ी हेल्दी हैं सभी प्लांट्स। तो वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो अगर पसंद आए फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहला पौधा मैं आपसे जो है शेयर कर रही हूँ वो है बहुत ही हार्डी प्लांट और बल्ब के द्वारा लगने वाला पौधा है ये। और अगर आप इसका एक भी बल्ब अपने garden में लगा लेंगे दोस्तों तो आने वाले समय में देखिएगा आपके garden में इसके ढेरों प्लांट जो हैं तैयार हो गए हैं। ये है रेन लिली। रेन लिली जो है बल्ब के द्वारा लगता है और इतनी सुंदर फ्लावरिंग देता है दोस्तों। जब बरसात आती है, बरसात में बहुत खूबसूरती के साथ ये फ्लावर देता है। इसमें कॉमन आपको जो है कलर देखने को मिलते हैं, वाइट कलर, पिंक कलर और येलो कलर। तो दोस्तों मेरे पास जो है येलो कलर नहीं है, बाकी पिंक और वाइट दोनों ही मेरे पास हैं। तो जब इन बेकार की बोतलों में दोस्तों फ्लावर खिलते हैं तो मानिए बहुत ही खुशी होती है। और यकीन मानिए इन छोटी-छोटी बोतलों में भी फ्लावर खिलते हैं। मैं अपनी हर वीडियो में आप लोगों से शेयर करती रहती हूँ। तो इन बोतलों को तो आप बिल्कुल भी मत फेंकिए दोस्तों कूड़े कचरे में। दो लीटर की bottle हो, आधे लीटर की bottle हो या एक लीटर की bottle हो, तो आप सबसे पहले जो है इन बोतलों को मत फेंकिए और इनमें आप पौधे ग्रो करिए दोस्तों। बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं सभी पौधे। कुछ बातों का विशेष ध्यान रखिए, जैसे ड्रेनेज का आप ध्यान रखेंगे। दूसरा, आप एक अच्छी सी वेल ड्रेन मिट्टी बनाएँगे और इस पौधे को लगाएँगे तो आपकी कोई भी पौधा दोस्तों, सिर्फ रेन लिली ही नहीं, कोई भी पौधा बहुत ही खूबसूरती के साथ ग्रो करेगा। तो बोतलें जो है होती है दोस्तों आराम से चार से पाँच साल जो है चलती हैं और इनको रखने की भी कोई समस्या नहीं होती है। देखिए मैंने तो बॉल पे रखा हुआ है दोस्तों, तो बहुत ही छोटी सी जगह में जो है ये planter जो है मैं रख लेती हूँ। रखना इनको बहुत ही आसान होता है और मिट्टी इनमें बिल्कुल ना के बराबर आती है। तो ये पौधे भी आप जो है बोतलों में ग्रो कर सकते हैं। अगला पौधा फ्रेंड्स मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, ये देखिए, ये है मेरा, ये देखिए, ये है हमारा मिर्ची का पौधा। और <clears throat> मिर्ची का पौधा मैंने लगाया हुआ है दोस्तों। ये देखिए wastematerial का ऑयल का डिब्बा है, बहुत ही मजबूत है दोस्तों। ये देखिए काफ़ी लंबे समय से ये मेरे garden में बना हुआ है और एक देखिए, इस तरीके से एक लेडी का फेस देने की मैंने थोड़ी सी कोशिश करी है। तो ये जो planter होते हैं, ये बहुत ही मज़बूत होते हैं दोस्तों। तो आपके घर में अगर इस तरीके के ऑयल के केन आ रहे हैं, निकलते हैं तो उनको बिल्कुल भी आप कूड़े कचरे में मत फेंकिए, आप उनमें पौधे लगा सकते हैं। तो देखिए, मेरे मिर्ची के पौधे की ग्रोथ कितनी अच्छी है, कितनी खूबसूरती के साथ ये पौधा जो है पाँच लीटर की केन में चल रहा है। अगला देखिए दोस्तों, ये मैं अपनी हर वीडियो में ही आपसे शेयर कर रही हूँ। आजकल ये है बेकार के ग्रो बैग, जो आटे का ग्रो बैग होता है वो है। और इसमें देखिए कितनी खूबसूरती के साथ जो है मेरा टमाटर का पौधा चल रहा है। और देखिए ये टमाटर भी इसमें आए हुए हैं। ये देखिए छोटे छोटे जो है आपको ढेर सारे इसमें टमाटर भी दिखाई दे रहे होंगे। तो इस तरीके से आप जो है आटे के ग्रो बैग का भी यूज़ कर सकते हैं। जो आशीर्वाद का आटा आता है दोस्तों, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे चक्की वाले आटे का बैग है, तो दोस्तों ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। और देखते हैं दोस्तों, अगला मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये है बाल्टी। टूटी हुई बाल्टियाँ होती हैं, ख़राब हो जाती हैं दोस्तों, तो उनको भी आप मत फेंकिए, उनमें आप जो है इस तरीके के अपने प्लांट लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने जो लगा रखे हैं, ये अपने बैगन के पौधे लगा रखे हैं। एक ये है और पीछे आप देख रहे हैं एक बाल्टी मेरी वो भी है, वो बिल्कुल टूट चुकी है दोस्तों, लेकिन पौधा मेरा बहुत अच्छे से चल रहा है उसमें। ये देखिए दो बैगन का पौधा लगा हुआ है और उसमें बैगन भी आप देख रहे हैं, तो उसमें बैगन भी बहुत अच्छे से आ रहे हैं, फूल भी आ रहे हैं। तो बाल्टी भी आप बिल्कुल मत फेंकिए और ये भी बहुत मजबूत होती हैं। पेंट की बाल्टियाँ भी आती हैं दोस्तों, ये मेरी पेंट की ही बाल्टी है, तो इसको भी आप जो है मत फेंकिए। अगला देखते हैं दोस्तों, ये देखिए, ये है मेरे घर का जो आ, ये जो हम जिम वगैरह जब जाते हैं तो इस तरीके के अगर कोई प्रोटीन वगैरह जो लेते हैं प्रोटीन, तो ये प्रोटीन के डिब्बे हैं दोस्तों, बहुत ही मजबूत होते हैं। ये देखिए काफ़ी मजबूत है ये डिब्बा प्रोटीन वाला। तो ये देखिए इसमें मैंने लगाया है देखिए बैगन का पौधा। दोस्तों काफ़ी अच्छे से चल जाते हैं ये जो planter होते हैं, बहुत ही मजबूत होते हैं और बहुत ही अच्छे से चल भी जाते हैं। तो इस तरीके से अगर आपके घर में भी ये वाला डिब्बा निकल रहा है तो इसको बिल्कुल भी मत फेंकिए और इसका उपयोग जो है आप अपने garden में कर सकते हैं। इसमें कोई भी प्लांट लगा सकते हैं। मैंने बैगन का पौधा लगाया है, आप कोई भी पौधे लगा सकते हैं। तो ये थे दोस्तों, मैंने आपसे शेयर किए अपने garden के पांच ऐसे डिब्बे और पांच ऐसी बोतलें जो कि बिल्कुल वेस्ट होती हैं। कूड़े कचरे में मत फेंकिए दोस्तों, और इनमें पौधे आप ग्रो कर सकते हैं। पौधे बहुत ही अच्छे से चलते हैं सभी पौधे। तो दोस्तों I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। थोड़ी तबीयत डाउन थी दोस्तों, तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगी और प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। ऐसी जो है wastematerial की वीडियो देखने के लिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें दोस्तों। Bye, happy gardening, thank you friends.